हाँ बच्चों आज मैं तुम सबको एक कहानी सुनाता हूं बहुत समय पहले एक घना जंगल था एक पेड़ पर कबूतर रहता था और उसके सामने ही एक बिल में एक चीटी रहती थी एक दिन बहुत जोर की बारिश हुई और उस तेज बारिश में वो चीटी बैगे लेकिन उस तेज बारिश में वो कबूतर बहुत मस्ती में उड़ता रहा उसके पंक से टकरा कर पेड़ का एक पत्ता तूटकर नीचे गिर गया तुरंत उस चीटी ने उस पत्ते पर चड़कर अपनी जान बचा ली बारिश रुकने के बाद वो चीटी कबूतर से जाकर बोली फिर एक दिन एक शिकारी ने उस कबूतर को निशाना बनाया जब उस चीटी ने उस शिकारी को देखा तो वो उसके पास आई और उसे जोर से काट लिया शिकारी का निशाना चूग गया और वो कबूतर बच गया एक छोटी सी चीटी होकर भी उसने इतनी बड़ी मदद की तो हम इंसान होकर उससे जादा नहीं कर सकते हैं हम जब मुसीबत में होते हैं और अगर कोई उस वक्त हमारी मदद करता है तो हम उसकी कितनी भी मदद करें वो कम होगी क्योंकि दूसरे की मुसीबत को अपनी मुसीबत समझने वाला इंसान इंसान नहीं भगवान है माँ अरी गनेश क्या मॉट ऐसे कैसे गिर गया है चलो बैठ जा तुझे पट्टी बांदेता हूँ अब चल तु मेरा भाग क्यू उठा रहा है मुझे चोट लगी तो तुने मुझे पट्टी बांदी ना तो आज से तु अपनी चिंदा मत कर तेरी चिंदा मैं करूँगा ऐसे क्या देख रहा है आज से मैं चीटी और तू कबुतर चाल क्या हुआ रूख क्यूं क्या आइस्क्रीम खानी है क्या खानी है तो चल खिलाता हूं एक और खाएगा एक और दोना अंकल तु यह सब क्यों करें मुझे चोट लगी तो तुने मेरे पैर पट्टी बांदी थी ना तु खाना दबे में और कितनी अंकल इसे सारी दे दो इन अगर किसी का इसने हाथ थाम लिया तो बहुत मुश्कील होता है इससे पीछा चुड़ा पाना और उम्र के साथ साथ इसकी यह हरकते भी बढ़ती गई आये देखते हैं की Cambree के दंदो बाबु दो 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 बाबु दो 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 दुबाय से सेंट लाया चापांसे अ पाउडर ला स्कें बाबुजी आपका पर्स हां क्यों बाबू ऐसे क्यों देख रहा हो परस आपका नहीं है क्या मेरी है तो फिर परस दिया फिर भी पैसे नहीं निकाल रहा है बाभू की किपा है बाबू देदो बाबू देदो बाबू देदो बाबू देदो बाबू दुबाई से सेंट लाया लोग तरते हैं मुझसे आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हो बाबू? इस सेज में सुन्द लर्की के पीछे जाना चाहिए विखानी के पीछे क्यों पड़े है बाबू जी? बर्स चुराने वाले को तो बहुत देखा है पर लॉटाने वाले को पहली बार देख रहा हूँ वाजो गाना गारा तो फिर से गाना को एन गिरने तक मेरी आवाज नहीं निकल लगी बाबू यह ले पकड़ा सिन्मा दिखाऊ मामा जब जब सीन आए सीटी बजाऊ मामा सिन्मा दिखाऊ मामा ज़ो हेलो गाना गाओंगा तो चेंज मेलेगा यह सोचा था लेकिन लाइफ चेंज हो जाएगी यह कभी नहीं सोचा था पपार्स तुने मुझे लौटा दिया जब तुने मेरी मदद की तो मैंने तेरी मदद की हिसाब बराबर आपका नाम क्या बाबूजी बंदे को गनेश कहते ह निकनेम जैकी दादा जोगे मिले उसी बत्लिया है जो हैं कर दोस तो कि आशो जब दिया ने होटो से मुस्काजे होटो से तरह अपोगो कश्ट जब दिया आए कर सोना हिम्मत से मिलेगी रह तेरे दिल को जो तो जिसे ही मदब मिलेगी तुमारे होस्टों को लाइब का यारो यही है पंडा कर दोई से को जिता आए कर यहीं जिसको जिन तुझे को जो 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 तुम जड़ा जो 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 तुम जड़ा वह किसी को नहीं दिखता है कहां रहता है किसी को भी नहीद पता इसका नाम है भवानी उर्फ बैगल एक जमाने में ये बैजाक सिटी का बड़ा गुंडा था पंदरा से पहले इसे मार कर बैरागी बैजाक का किंग बना बैरागीन ने भवानी को इसको किस वज़े से मारा ये किसी को नहीं पता लेकिन कहां मारा है ये सब को पता है बढ़े से पांड अंग को अधिया खायर अदे नेक्या आधे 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 भूनावम आधे खायर जो कर दूए यह क्या भाग। मं आधे जाधे नाधे इंद्धिंडक्र है। को नरत मैं ? कर दो अरत मैं! करत दो हो! कि आवे हैं मिलेना, कि आप आडा दू ढहत… हुँँँँँट्स को, शीयों जाड़ागा! तुम वही होना जो मेरी दुकान पर काम करते थे मुझे बिलकुल यकीन नहीं हो रहा नहीं भाई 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 छोड़ दो मुझे मैं भी बड़ा होकर उसके जैसा ही बनूंगा तु बड़ा तो होगा पर उसके जैसा नहीं बन पाएगा उससे भी बड़ा हो गया हूँ मैं बच्पन में तु नहीं कहा था तु उसके जैसा बनेगा तम मैंने तुझे पागल समझा था बच्पन से ही तु उसकी हरकतों पर द्यान देता आ रहा है ताक कि तु पुलिस के आथों में कभी पढ़ न जाए इसलिए पुलिस की ड्रिस पहन कर तुने उसके सारे लोगों क अधिया में को मार ड़ डाला तु वाकही बहुत महान इंसान है है आज से ही तू आज से ही तू इस ही तू इस वेजाक सीके काँ के लगयर और बा leur कहता है मैं कॉन हूब कल तक इस दुनिया को पता नहीं था लेकिन आज के बाद किसी को भी मेरे नाम के अलबा कुछ भी पता नहीं होना चाहिए क्यों मैंने बहुत दिनों की कोशिश के बाद उसे मारा है ऐसा मौका मैं किसी को भी नहीं देना चाहूँगा इस दुनिया में बैरागी हो या भगवान हो उसके ना दिखने पर ही उसका डर होता है भगती होती है आज के बाद तु अब किसी को दिखाई नहीं देने वाला सिर्फ तेरा नाम सुनाई देगा सबको इसका में ध्यान रखूंगा भवानी का खोन करने के बाद बैरागी ने ऐसा पोस्टर पूरे बैजाक में लगाया था इसी पोस्टर की वज़े से ये पता चला कि उसका नाम बैरागी है आज पहली बार तुम्हारा नाम पेपर में आया है आज के बाद ऐसी खबरें सभी लोगों को हर दिन हर पल सुनाई देगी आकाश वानी का ये विशाका पत्नम केंद्र है कॉंट्रेट के विवाद के चलते बैरागी ने भवानी को माँ डाला शहर के गली-गली में गुंडगरती बढ़ती जा रही है साथी बैरागी का नाम भी फैलता जा रहा है किसी की नजर में नहीं आने वाला बैरागी बैजाक पे कबज़ा कर लिया है फिलहाल तो बैरागी कौन है कहा रहता है ये किसी को नहीं पता कौन सा डील कैसे करेगा उसके साथी कौन-कौन है ये भी नहीं पता इतने बड़े नेटवर्क को वो कैसे हैंडल करता है ये भी हमें नहीं पता उसके खिलाब बहुत सारे केस दर्ज हैं लेकिन हम उसे पकड़ नहीं पाएं इस बैरागी की वज़े से हमारा पूरा पूरा पुलिस डिपार्टमेंट परिशान है सर उसके बारे में इतना सुनकर उसे एक बार देखने की इच्छा है सर ओ प्लीज डॉन्ट राइट क्योंकि जो भी बैरागी को देख लेता है वो बच नहीं पापा हालो हा पापा पंदर साल के बाद तु वैज़ाग सिटी गया है गर का काम तुमने अभी तक शुरू किया या नहीं पापा थोड़ा बिजी था इसलिए उसके बारे में भूली किया तुम कहां बिजी होगे मैं यह जानता हूं इंग्लिश के H.E.L.P ये चार लेटर जब तक तु भूलेगा नहीं न तब तक सुद्रेगा नहीं समझ गया हाँ हलो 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 उसका फोन ओन है फिर भी वो कोई बात नहीं कर रहा है देखो मेरी लाइफ की वाइफाई आखिर मेरा दिल कनेक्ट हो ही गया यह वाइफाई अगर वाइफ बन जाए तो लाइफ एक्दम सेट हो जाए बहुत अच्छा होगा बेटा ममा आप कल वे हम यहां लाइन पर हैं और तुम हां किसी और को लाइन मार रहा है हलो पापा ठीक से बेटा माबाप की आवाज भी नी सुनाई दे रही है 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 इस बारेश की वज़े से कई सिग्नल मिस ना हो जाए है कि क्या वाद ससुराल जाने के लिए रास्ता बहुत साफ नजर आ रहा है टाड़ी चलती हूँ हां हां ठीक है कंप्यूटर कल रही हो कराटे ग्लास यह क्या है पल्लवी लड़कियों को टीवी देखकर खाना-पकाना सीखना चाहिए यह मार्शिलार्ट किसलिए बेटा टाइगर हेरन को सोसाइटी लड़कियों को हमेशा से कमजोर समझती रही है इस साड़ी में तुम इदम परी लग रही हो कि यूँ है मेरे गालों को छूने के लिए बेताव हुई जा रही हो तुझे क्या लगता है तुझे कोई लड़की मार नहीं सकती क्या ऐसे गुस्से में जब लड़कियां घूर के मुझे देखती है तो मुझे बहुत प्यारी लगती है तु सच में मुझे मारना चाहती है एक महीने बाद इसी दिन इसी वक्त और इसी जगह मैं तुम्हें मारूंगी अब मैं अपना चालेंज पूरा करने के लिए ही कराटे सीखने के लिए जा रही हूं माम देखा आपने सुन लिया आज कल ये मेरी बात बिलकुल न अरे बापरे इसको मेरा नाम भी पता है मैं सब जानती हूं गनेश हां तुम हर पल सीचीडी कैमरे के जैसे मुझे देख रहे हो ना अरे बापरे मैं इसको देखता रहता हूं ये भी इसको पता एक बात बताओ मुझे इतना प्यार करने के पीछे तुम्हारा लॉचिक या अरे लव का लॉचिक क्या होता है आई लव यू सो मच गनेश हाँ अरे पापरे फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट करने से पहले इस देमरा लव एक्षप कर लिया अरे गनेश तेरी तो निकल पड़ी यार अँ बाई गनेश ओ तेरी ये तो इस गनणपती बापा को इस गनेश को नहीं शे अभी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा ही नहीं पहले ही ब्लॉग कर दिया अरे आर गई गुलाब के फूल के लिए कांटे का जखम तो सेना ही पड़ेगा अरे अरे बापने मुझे गुलाब के फूल को हासिल करने के लिए लड़ाया लड़नी होंगी चलो निकले नहां से चलो जाओ एक बार देखकर आजाता हूं भाई अरे बापने यह वापस क्यों आया मुझे देखकर साला अपना मुझे चुपाने की कोशिश कर रहा है अरे वाह लगता है चला गया अच्छा है उसने देखा नहीं नहीं तो अरे भाई गनेश कव आया तू मैसेज बेजा था पढ़ा नहीं मैसेज पढ़ा इसलिए तो रिसीब करने नहीं आया मुझे देखकर मूं के चुपा रहा था अरे नहीं मेरा सिक्का गिर गया था उसी को ढूंड रहा था चबनी की अकल यूस करना चोड़ और यह बता यहा अरे बचपन में तेरे पहर पर पट्टी माननी थी और तूने कहा था कि तू मेरी जिंदीगी बदल देगा लेकिन तू भाग गया और मुझे नौकरी करनी पड़ रही है एक बात बता मुझे ऐसा क्यूं लग रहा है कि तू मुझे ढूंटे ढूंटे आया है अभी मैं ते लो वो मेरे दिल की प्यास है और सीनो तू पानी की बोतल की तरह है मेरी मदद कर दे भाई फिर से मदद एई तेरी मदद करूंगा तो तू फिर से मुझे चिपक जाएगा यह मुझे नहीं होगा तू किसी और को पकड़ ले एक मदद मत कर अंदर जाने का रास्ता बता यह पर बैंडेज लगाया था आज तूने मेरे पूरे शरीर पर बैंडेज लगवा दिए तिरा भादेज लव के लिए अडवांटेज तूने मेरे लिए इतना किया वही काफी है काहा सची मुच्ची कभी तो वन्पीस सीनू हुआ करता था मगर आज तू टूटा-पुटा-m इंकॉंग की शकल वाला कौन है यही है यहां का इन चार्ज और ऑफिस का मैनेजर भी अगर इसे तुने मैनेज किया तो मेरे साथ रह पाएगा यह आफिस वाइटी लाने के लिए उटी चला गया क्या चल चल इसकी डोपी उतार यह तुम ममी के डमी कैसे बन गए आपका सर्विस फास्ट करने के लिए मैं सर्विस ऑटो में बैठने के बाद पता चला कि ड्राइबर फुल टू नशे में उसने ऑटो को डिवाइडर में चटा दिया फिर उसके बाद क्या हुआ मेरा पूरा शरी इसा कहा था तुम तो पंच बहुत अच्छा मार रहा हो काम भी अच्छा करोंगे ना मैं ऐसा करूंगा सर के आपकी तो खुछी का ठीका नहीं रहेगा यह कुछ ओवर ही करेगा रेंज रोवर हो सर स्पीड ठोड़ी ज्यादा इसका काम तू क्लीन करना चाता है इसका प्र ने कर सकते हैं लेक्स को अखिए अच्छल अच्छल लेट्सको अच्छल ने तो यह नीबू और यह लॉरी को खीच के ला रहा है कुछ तो झोल लग रहा है अई मास्टर के बारे में तू नहीं जानता एक दिन मास्टर ने मालगाड़ी रोक लिए अधा फिल्मी तकनीक से मालगाड़ी का प्लेइन को भी रोक सकते हैं क्या मतलब भी तरह यह फिल्मी तकनीक है बिल्कुल हॉलिवुड वाली अब यह एकदम अलग टाइप की एंट्री करेगा जैसे हीरो करते हैं अब यह क्या कर रहा है यह तो रिंग मास्टर लग रहा है मास्टर इतनी बड़ी लॉरी को आपने अपने लेफ्ट हंड से कैसे रोक लिया अरे बाबू यह तो मुझे कोई इस चारवाने वाला लग रहा है इसे तो मैं चारा खिला खिला के मारूंगा अपने यह लड़की इती छूटी सी बत में असा रियक कर रही है जब मैं चाहिना में था तो एक मार से चाहिना की बॉन को गिरा दिया था उसके बाद वहां मेरी मूर्ति बन गई और दिवाल फ यहां किसी को कुछ नहीं आता हम जो बताएंगे वही कुंफु क्राटे ताइकान मारलीन ब्रेंडों यहां मटीरियल है नहीं और दुकान खोलके बैठा है तेरी दुकान को अभी बंद करता हूं आजा आजा यहां परफेक्ट करने का शोक है यह नए नड़का ओफिस वॉय है मास्टर क्यों भाई करने आ हो चाहते हो कर रहे हो बाहर बेजो इसा अभी के अभी नए नए आफिस कहां से भी बिलका मास्टर आपको भी पेन होता है पूस्त हो अगर सही जगह लगा तो बुरूस्तनी को भी पेन हो जाए आज की क्लास कैंसल आज तो आप लेग मॉवमेंट सिखाने वाले थे नौ नो गुवमेंट बूट रॉनिंग मास्टर नाइस मिटिंग यू अ मैं तुमसे क्या कह रही हूं और तुम उगे रही हो दोनों ही क्लास के बारे में डिसकस कर रहे हैं तुम्हा कह रहे हो, मेरी कुछ समझ नहीं आरहा, great and in my face mind, Tumje, I say it broke a année, क्लास को थोड़ीए ऋखुड़िया अपका फिगर एकदम, classic है। इक दम क्लासिक है, है देखो देखो गनेश तुम इसे जल्दी से सजा दे दो यह सुधर क्या तो माफ कर देना पर यह याद रखना कि इसने मुझे होड किया है सुन लियाना सुना वाली के शुराब है यह मैरागी का आप आप यह आला कितने काई पैकेट रुपए भाई चल निकाल लेकिन क्यों भाई यह पुआ यह अधार यह नमस्ते पाइब मेरे सामने सिग्रेट जलाता है रहे है लाइटर निकाल भै अवे ऐसा गूरता का है रहे है आख निकाल के आमलेट बना दूंगा मैं कौनु पता नहीं है क्या रहे है सही है बॉस लाइटर मेड इन चाइना है क्या है सिग्रेट भी तेरी दूहां भी तेरा पीले है अब बाइक के सालेंसर पे तलवार चुपा के रखता है क्या समझता है मैं डरूंगा पहलागी का अदमी हूँ डरूंगा नहीं रहे है हो गया है चल्ड़े चल्ड़े आगे अफ्ता लेने का है ये रेडवाइन पी अरे गनेश तु हमेशा मुझे यही क्यों पिलाता है बच्पन में जब मेरा गला सूख रहा था तो तुन्हें अंगूर का ज्यूस पिलाया बीस साल बाद उसका क्या होगा वह सड़ जाएगा येस सड़कर उसका वाइन बनेगा अगर इसे पी ओगे तो चैरा शाइन करेगा उसके बाद किसी लड़की से लाइन क्लियर हो जाएगा तेरा करजा इसी तरक चुका रहा हूं एक करजा नहीं है भाई धोखा है चुपे तुझे धोके और दोस्ती के बीच का फारक ही नहीं मालू में वाइन पिले समझ में आएगा नहीं यार मैं अपने मैनेजर के जैसा दिख रहा है नहीं मैनेजर ही है ध्यान से जल्डी विल्चर पैट पैट के यहां घूम रहा पिया हुआ लग रहा है तो अभी तो यहां बैटा था ना आपने पी रखी है ना अरे बापर इनको कैसे पता चल गया तू आफिस बॉय होका दारू पी हां होता है होई इतनी कवरिंग मत कर इस कुंगफू पांडू कराटे स्कूल में काम करने के लिए इन सारे रून्स को स्ट्रिक्ली फॉलो करना होगा बटल दे यह लो बचावा माल है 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 इस लिस्ट से मास्टर की लाइफ की मैं बैंड बजा दूंगा अपनी डार्लिंग को अपना बना लूँगा अब यह लेका ना एक बंच में कैसे पेड को मार के गजाते है ताली बजाओ आपने इतने बड़े पेड को कैसे तोरा मास्टर इससे तो असली पेड और नकली पेड का फरक नहीं पता है यह रूली ग्रेट मास्टर आपकी बोड़ी तो बिलकुल यह लेकिन चोटा सा फरक है वह ब्राइट पिट है और यह बैड फिट शुट आप मास्टर आप यह बताई आपने इतने बड़े पेड को कैसे किरा दिया मास्टर कराटे से सब हो सकता है यह तो कॉंग फू था ना कराटे कुंग फू ताइकंडो मारलिन ब्रेंड यह तो ह अब 11 नहीं बज़ें तो फिर क्यों आए हो देने के लिए रूले लेकिन आने के लिए नहीं यह तुम निस्टब क्यों कर रहे हो इसे चोड़ो चलो अपना वार्क नहीं वर्क आउट करते हैं शट अप मास्टर उस तरह के पेड़ को तो उड़ने की प्राक्टिस मैं करू क्या नो उसे अभी जाने दो अब यह कूंपू से लूट सीखो ऐसे ऐसे कर रही है तो क्या हो टाइम पर जूस नहीं प्यों के तो गैस हो जाएगी जूस को खतम करके से चलता करता हूं इधर लेक्या सर्जी रून नंबर 33 के हिसाब से मुझे आपसे तीन फूट दूर रह करना चाहिए मुझे बहुत लग रहा है मास्टर तो फर क्लास अभी तो यह नहाएंगे अपनी जटाएं बांधेंगे फिर आएंगे सब लोग चले अब कुछ बोलो ना हमारी क्लास चलना तुम्हें पसंद नहीं है क्या वह क्या है मेरा अलग क्लास है तो यह क्लास मेरी सम जब सेंस होता तबी तो लाइसेंस देते हैं ना नॉंसेंस उसमें भी संस चुपा ऐसे डून्ड़ के देख लोह को अ आखे गनेजी लो बात कर लो मैं हूँ गुरुओं का गुरू जोतिश में पारंगत भूत भविश वर्तमान बताने वाला जो हुआ वो बताऊंगा जो होने वाला है वो भी बताऊंगा ओ साम आपके चेहरे पर जो फायर है उसे टायर के पीछे छुपाने की कोशिश मत कीजिए जैसे आप दिख रहे हो वो हो नहीं और असल में आप जैसे हो वो आप दिख नहीं रहे गुरू की शबत खाके कहता हूँ आपकी जिन्दगी में अब मुसीबत आने वाली है क्या बखवास कर रहा है जाकर अपना काम देख मैं अपना काम ही कर रहा हूं इसे हलके में मत लो देख लिया आपने साब कवा भी काउं काउं करके कुछ कहना चाह रहा है हाँ हाँ बताओ मैं सुन रहा हूं हाँ हाँ आपकी जिन्दगी में बैड टाइम की शुरूआत हो चुकी है जिन्दगी का पहिया चित्र विचित्र तरीके से घूमने वाला है और जो पहिये को पहिया यह बैरागी कहा मिलेगा बैरागी मुझे नहीं पता अरे बैरागी मुझे नहीं पता यह भाई यह भाई यह वैरागी कहा नहीं है अलो क्या बोल रहा था तु बीड़ी पीना पॉड़ी के लिए आनी का रहा गया कि यह कोई आवाज नहीं करेगा बैरागी का अदमी यह नहीं आपका फैन हो बसकते तो बहागी के फैन्स क्यों नहीं हो सकते तो बात बोलिये तुने चाल बात मुझे सेल में आपका फोटो चाहिए एक प्रेडियो के आता हूं है अब ही लो भाई मेरा फैबूरेट नमबर म मुझे जेल के सेल में नहीं आपकी वांटेड वाली फोटो नहीं अपने सेल से सेल लेनी है अब बाई गलव समझ लिया मुझे बचपन से कुछ ऐसी आदा था है पकाड़ वह क्या है ना मैं वार्ड मेंबर के लिए चुनाओ में खड़ाओं मेरा निशान हांडी है अगर आप हंडी में बैटके फोटो कीचवाएंगे तो उस निशान को देखकर लोग मुझे वोट देंगे बैलेट बॉक्स में सिर्फ मेरे ही वोट पड़ेंगे और मैं जीच जाओंगा अंडी वाले पोज में क्या लग रहे है यह पोज अच्छा है ना एक यहां से लिए ले हुआ तो इसमें तेरा बटर चिकन बन जाएगा मुझे मुझे मुर्गा समझाए क्या बैरागी का अदमी हूँ कूल कूल ब्रो कूल अबे फूल रहने के लिए एसी में मिटाया जाता है तुने तुने तुम मेरे दीचे आग लगा रखी है अगर तुमें इतना जल रहा है तो फुदक के बाहर आजाओ ना जल्दी से किसी को कॉल नहीं किया तुम मुर्गा बना के खा जाएगा यह मेरा है लो अबे ओ कन कजूरे वक्त से पहले पैदा होने होले का अबे तुम मेरा इंट्रोडक्शन पूछ रहा है अबे भैस भी तुछ से गोराई होगा भै सड़क से गुचर जा तो तेरी गन से लो चक्कर का के नीचे गिर जाते है अबे बता में कौन है अबे भाई को फोत ह आपको देखने के लिए बहुत तरस रहा है भाई करा है तु बता जल्दी फूल मार्केट के बाजू के गल्ये भी होगा है ले भाई अपने लड़कों को बेज रहा है कमर के नीचे मेरा सब कुछ जलना है मुझे जल्दी से निकाल ले बहुत तकलिफ हो रही है प्लीज अ अब ही तुझे पता चलेगा मास्क दे यह अच्छा है अच्छा है न चल्ड बाइब चल्ड और मेरे बच्पन में बाब स्कूल टीचर और फिर मेरी बीवी ने भी मुझे इतना बुरा कभी नहीं बॉला चल बोल फोन क्यों किया था मुझे तुने नीचे के जल रहा था इ मैं तेरा तो नीचे जल रहा था लेकिन मेरा तो दिल जल वहाँ है कांस्टेबल इसे हांडी के सार उठा के ले चाल अलो बैरागी कहा है है हसुन तु बाहर बैरागी के बारे में पता कर रहा था ने इसलिए भाई ने तुझे बुलाया है बैरागी कि धर है इसा पब्लीक में पूछता हुए फिर रहे अब बता ऐसा क्यों अरे वही इन्कवाइरी कर रहा हूं इसमें तुम को क्या प्रप्लम है भाई उस ही प्रप्राबलम है उसने मेरे बाप को मारा मैं उसे खतम कर दूंगा उसके खोन से पिदा के बोटन पितिल लगाँगा उसके गुरसी पे गबजे का इंतिजार तुम्हें 15 सालों से कर रहा हूँ वा क्या मकसद पाला है तेरी वजह से हमें खत्रा है तू अपनी इंक्वाइरी बंद कर दे पूरी तरह से मैं उसका नाम लेकर इंक्वाइरी करता हूं तो प्रॉब्लम है तो फिर मैं उ फोटो दिखा तलाशी ले यह फोटो विल्कुल उसी की है जा के ठोक डाल उसे ठीक है और इसनल फोटो दिखा अगर मुझे टपका दिया तो तुझे बायरागी से कौन मिलाएगा हम दोनों का दुश्मन एक है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है प्लीज यार फोटो दिखा ना फोटो दिखाओं तो मुझे से पहले उसे टपकाई है उसे मारने वाला कोई भी हो उसके मरने के बाद कूरसी मेरी होगी तुझे बदला लेना है तो तु ले उससे लेकिन याद रखना तु अकेले नहीं मार पाएगा पीना मेरी मदद के आज से हम दोस्त हों जिसकी कोई मदद नहीं करता उसकी उपर वाला करता है चल साथ में डूंड़ते हैं उसे अरे बच गया बेटा उसके सामने आपका सर जुकाने मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है वैर आगे के मिलने तक इसकी ज़रूरत है पस वह मिल जाहे उसके साथ साथ इसे भी काट डालने तक इसकी ज़रूरत मेबी इसे देख के तुमें क्या समझ में आया यही कि आपको मच्छदानी की ज़रूरत नहीं है मास्टर इसको शॉर्ट काट लॉग कट नहीं समझ भाई है इसको अटोमेटिक ली डालना होगा यह तुमें तल्वार लग रही है क्या नहीं यह हमारी खांदानी अगर बत्ती पुराने जमाने में चाइना के लोग डेंगु की डर से घर के अंदर जाके चुप जाया करते अगर्चर लेकर लांखो मच्छरों का सर काठ चाहब शोटा सा मच्छर दो करोण चाहली वांट बेवी की भरिद क्नी ने All तलवार को इस तरह से ऐसे पकड़ते हैं दूसरे हातों ऐसे पकड़ना चाहिए इस तरह से निकालना चाहिए पॉजिशन को सेट करके उसे इस तरह से लिए प्रवाजे पें नौक करके आना चाहिए और अधर करें कि नहीं शाम के वक्त आपको चार बादाम पूल के नीचे ब्राइकेट में क्वालिटी बा दाम देना है ऐसा लिखा हुआ है तो टेस्ट करने के लिए मैंने खाvisor तुन्हें दूसरे चार लाने चाहिए थे ना रूलक की तुनिस को आख मानने की क्या जरूत है तुनिस फॉलो कर रहा हूं और तुम कॉन सा रूल फॉलो कर रहा हुआ अगर कोई 9 feet के फास्टले पर आपके करीब आता है तो मेरा काम है एक नजर उस व्यक्ति को देखना तो जब एक आख बंद करके देखता हूं तो ऐसा लगता है जैसे मैंने उसे आख मारी हो सर सर थोड़ी दिर पहले यहां एक आदमी बैठा हुआ था बता सकते हैं वो कहां किया काउन यही है वो आदमी यह कौन है और तुम कौन हो मुझे क्या मालू मुझे परिशान मत करो सर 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 प्लीज बताई यह यह आती है न तुम्हें कहान नहीं बता प्लीज बताई नहीं मेरे प्यारे चाइनीज नुडल्स ओँ इतने दिनों से मैंसे में हुकूब समझ रहा था कि बंद करो कि आप क्यों रहा है ठंड लग रही है ना अब कर तकली जीए अब करा था तो आपको इसे पिर से काट कर के दिखा दो मैं तेरी तरह ग्राफिक्स नहीं औरीजनल हूं यह साले चार मच्छर मेरी डालिंग को काट रहे थे इसलिए मैंने इन चारों को काट डाला मुझे तेरी नियत में अगर खोट नजर आई तो तेरी गर्दन धड़ से अलग कर दूँगा मेरे प्यार के मामले में उगली मत गुसेड़ना गुरू है तो गुरू की तरह रहे पूरी इज़त उतार दूँगा है यह मच्छर कुछ ज्यादा ही है इस कॉइल को जला के सोजा आश्मान भवाए अब तेरे बिना अब तेरे बिना अब तूम्हें मेरी लाइफ के बीच पे गोल की पर जैसे आगए थोड़े दिनों पहले जो दूफान आया था तुम उसमें बच क्यों गए उस दिन में आट उप सिटी था अगर ज्यादा बात की तो चुप रहों तुम जैसों से तो बात करना ही बेकार है ठीक है तो इनसे बात कर लो गनेश भगवान जी मैंने सच में आप पर बनी हुई फिल्म सौ बाहर देखी है अगर आप मुझे अपना सच्चा भग मानते हो तो आप अभी इसी वक्त क्या इसका हाथ पैर हाट किर्णी आपी बोट गनेश अगर अगर तुझे नहीं वहाँ अगर तुझे नहीं वाना मुझे लगा तुटो तो गया मैं रही बल्कि वो गई शारु खान के जैसा तुने मस्ताइक यह अब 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 बाजी घर भी और डॉन वी पूरे पुलिस डिपार्टमेंट ने अपनी अपनी लाटियों से करके दो डाला मुझे भाई आपने मुझे इसमें घुसाया है ऊपर तो तोड़ फोड़ोंगे नीचे का फाट बचाए लोगों की खोबड़ी पीने के बाद टली होती और तेरी चार्ज होती है अब और मोटे इतनी सारी पी चुका अवे तक याद नहीं आ ए तक याद रहे हैं व्हश्वर मारी तरह पूरी की पूरी बॉतल पिलाते थे लिए बिस्किट खिलाया करते थे चोटे चोटे बाई बैठ कर पीने से याद नहीं आ रहा है जूले पर चलते हैं अगर फोटो गवादी तो तेरी जान ले लूँगा भाई बिल गई से मेरा भाई दारी भी है इसकी उसे तो कोई जानता नहीं भाई इसे डूनेंगे तो कम से कम कुछ लोग बतातो देंगे भाई भाई जिसी और को याद कर रही थी बाली आप भी बंच पार रहे हैं भगवाई जी आप यहाँ कि योड़ किसी और को याद कर रही थी बाली प्यट्राइब आप भी पंच मार रहे हैं भगवान जी जब से पैदा हूँ तब से पंच मार रहा हूँ इसमें कौन सी बड़ी बात है दानती हो ना वह एक सेंसलेस स्केलेस यूजलेस लेस्ट ऑपा का परम भक्त है वह उस गनेश को इस गनेश से ज्यादा प्यार करते हैं यह लेकिन गनेश इनकी चौती आख है तुम्हारी वज़े से उसके हाथ पैर खराब हो गए है वह वह सब आपके ही पावर से हुआ इसल अब सुनो तुम्हारी वज़े से मेरा पावर रिवर्स हो गया है मैं बिना पावर का ट्रांसफर्वर बन गया हूं मेरा पूरा पावर ट्रांसफर करने के लिए तुम्हें काम करना होगा वो क्या है बगवान जी उस गनेश की खूप सेवा करके उसकी तवियत को साधारन क कर दो यदि उसके हाथ पैर ठीक हो गए तो मेरा पावर मुझे वापस मिल जाएगा परना जैन से चलना पड़ेगा आप पिल्कुल टेंशन मत लीजी भगवान जी मैं उसकी हाथ पैर ठीक करके आपका पावर आपको दिलवा दोंगी मेरी बात का विश्वास किजी भगवान चुहा तो छुट्टी पर गया हुए इसलिए हम यम्राज से बाइक उधार लेकर प्रित्वी लोग पर आए हैं पापा ये बताइए टाइम क्या हुआ धाई बजा होगा चलिए ना इस त्री बाट गया ना अरे तुम अपने पापा को छोड़ कर जा रहे हो अरे देख वो क्या हुआ यह मरा है यह जिन्दा है यह देखने आई हो एक्चली मुझ में इतना पावर है यह बात मुझे पता नहीं थे मैंने तो बस उसन ऐसे ही बोल दिया तो आप क्या करने का हिराता है मैं आपकी सीवा करके आपको पहले जैसा बिल्कुल ठीक कर दूंगी ऐसे करोग ठीक है आपको खाना भी अपने हाथों से खिलाओंगी माखा लोंगा तो फिर ग्राइंडर कहा है वहां पढ़ाए देखो ना यह मेरी मॉम ट्रेंड फॉलो नहीं करती ट्रेडिशन फॉलो करती है इसलिए यह मिक्सी है यह वाशिंग मशीन है विद वाटर टैंग और यह शुरुवात क्लीनिंग से करें है मेरी मां इसे काम करते है देख्ती है तो इसे अपने घर की भहु समझता नौकरानी समझती आपके हाथ पैर को कुछ भी नहीं हुआ था वो क्या है कि आपको गिरते हुए देखा ना तो शॉक ट्रीट्मेंट से ठीक हो गया और तोड़ते हुए आपको बचाने आगया किंद लो गई तुम मुझे भूल गई लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूला तुम्हारे दूस्त तुम्हारा वेट कर रहे हैं मेरे पास आजerson तुम्हारी मजे से यह सब हुआ है उस्सें नहीं तुम्हें आरना चाहिए चल आजा तुम आगी यहां मुझसे बचने के लिए यह तुझे साथ लेके आई है क्या लेडीज के लपड़ा नहीं पड़ता तुम आपत में समत लो भाई यह तुम क्या पर अपना मामला खुदी निप्टाओ चलो आजाओ यह इनका आपसी मामला दरसल क्या है कि मैंने इनसे कोई सेवायवा नहीं करवाई है बलकि यह एक मार्शल आट की ट्रेनिंग का एहम हिस्सा है मर्द इंस्टिट्यूट में जाके मार्शल आट सीखता है लेकिन औरतों को वहाँ जाने की जरूत नहीं है फाइट सीखने के लिए घर में ही सब कुछ है जैसे सील बटे में चटनी बनाते हो ना पल्टे से हलवा बनाते हो ना फाइट में भी ऐसी खिलना है सबसे पहले काम करो उसको कपड़े की तरह सुखा कर उस पर क्लिप लगा दो फिर पंच मारो या बाए हाथ का चाटा मारो चॉइस तुम्हारी है आजा हाँ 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 तुम सूपर वोमन निकली और तुम जानते हो तुम सूपरमान हो मैं क्या कह रहा हूं और तुम क्या कह रही हो हम दोनों सूपर की बारे में ही बात करें हैं मेरा डायलोग मुझ पर ही है प्रेम कर लिया थिर बिंगर मेरें घ्रिम कर लिया तुझे दिल में बढलिया तुझे साली में दिल पे कर लिया You are my darling, oh, ling-o-ling-o-ling What a, what a feeling, oh, ling-o-ling-o-ling You are my darling, oh, ling-o-ling-o-ling What a, what a feeling, oh, ling-o-ling-o-ling ते इश्क कर लिया, ते डिस्क ले लिया, तुझी को ये दिल दे दिया ते पेक्सी कर दिया, ते रे तन अभे डांदिया You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling Oh yeah, oh yeah You're my darling, come on the way, you are blazing, heaven's in feeling it now All my crazy feelings are racing, my baby, let it go, love me now Don't you love me, baby, no feel me My habits are making the way to my beautiful world Darling, darling, feeling, feeling Come on baby, we will settle this now Oh yeah, oh yeah Oh yeah, oh yeah Racha made me hold on the ground Singal window, go to the seat My story is that you are in the background You are my darling, you are in the background You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling कर दिया तेरे बाइस दिल में जदी लाइट माहिया एने दिल में जदी टिया तेरे थे जदी ले लिया एने पीचे कर दिया तू ने हिसे कर दिया दोनों ने दुनीया पे बाइचे कर लिया । क्यों बैरागी आज तो बहुत खुश नजर आ रहा है आज सुबह एक नमूना मिला जो अपने आपको बैरागी का आदमी कहता था वो मुझे ही धम का कर पैसे लेकर देखा अपने ही नाम के खौफ से मुझे डरना अच्छा लगा बगवान कैसा होता है ये तो आइडिया लोगों को जरूर होगा लेकिन बैरागी कैसा है ये किसी को नहीं पता इसका जो नशा है वो किसी भी चीज में नहीं मिलता स्वामी सत्या इधर देख बैरागी किसने तुम्हारा स्केज बना है किस ने बनाया है पता लगा उसका हलो ये सब क्या हो रहे सर क्या हुआ मुझे एक आद्मी ने बैरागी का फोट दिखाया और शे पूचने लगा की बैरागी कौन है मेरी पर रिक्षा लेने के लिए आप इने किसी कू भीज दा क्या तो पागन हो गया क्या मैं किसी को क्यों भेजूंगा वो अभी कहां मिलेगा मुझे नहीं पता है उसे देखेगा तो पैचान लेगा ना हाँ पैचान लूँगा तुम्हारा स्केच बनाने वालोई को 24 घंटे के अंदर लाकर तुम्हारे सामने कड़ा कर दूँगा फोटो तो नहीं मिल ले ये बाई लेकिन उसे कहां देखा ये याद आ गया कहां कनक राज की दुकान के पास कि बैरागी को सिग्रेट पीते हुए हमारे आदमी ने इसी जगे देखा था यहीं उसने मुझे फोटो दिखाई थी उसे यहीं कहीं होना चाहिए उसे आसपास कहीं ढूनेंगे तो वह जरूर मिल जाएगा आप और वहां पर बड़ी पब्रीके गट्टी चल गया रहा है वह एक आदमी का इसकेश बनवा रहा है कहता है कि जो उस आदमी के बारे में बताएगा उसे वह पचास हजार देगा पचास हजार यह हट रहे हट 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 यह लागा पुनका एक कोई धन्दो कोई चन बारे मेरा चलता है भाई जंग्रे क्या अब वह इसकेश बना रहा है बाद में देख रबता देना बता देता हूं पच्छास हजार रेडी कर ले यह बहरागी का आदमियों चाल ले चाल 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 अब आप अब यह यह वो उस दिन इसी को मैंने देखा दो वह देखो अध हुआ है हुआ है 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 कि अधार अधार बोलो भाई कल तक उस फोटो वाले को सिर्फ में अक्किला ढून रहा थे लेकिन आब उसे पचास लोग ढून रहे हैं पीशे देख पुरी बारात खड़िये तुने जो जगे बताई वहां तो देख लिया अगर तुझे कहीं दिखाई दे बिना लापरवाई किये सीधा फोन करना तुना नमबर लिख ले मेरा अब है तुझे बोलने है नमर लिख एट नाइन सेवन एट वाने हेट हालो काँ तुम्हारा फ्रेंड हूं मैं हम दोनों का दुष्मन जब एक ही है ना तुम्हारा फ्रेंड ही हूं से उन्यक्रेशप जैसे तुमेरे सारे डील्स पहाड के उपर ही करता है और डील के लिए वो आलरेडी निकल चुका है एक सवा घंटे में वो वहाँ पहुंच जाएगा बैरागी, तुम्हें मारने वाला बैच वही है वही है बैरागी, तुम्हारी फोटो लेकर अर्क्वारी करने वाला एए, उस बैरागी को मारने के लिए मैंने अपने बाप की कुलाडी पर धार करवाई है इसकी बाडी लेंग्वेज चेंज हो गई है, इसका मतलब वही है वो बैरागी पहले उसे, फिर बाद में इसे भी खत्म कर देंगे वो खुद मौत के पास भाग कर आ रहे मैं रागी मेरे एक वार से दस करदने कटेंगी तू डर जाएगा अपनी आँखें बंद कर ले सत्या कर दो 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 थान चल आपने आत्मों को क्यो बारा कर दो कर दो कर दो दो को लग जो बैस भाने दो मैं वाने, लग को येma है लग को बड़ाई को ये लो खुबब जोगाने कर्णा है कर दो कि अ कर दो कर दो हाँ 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 इतने लोग तुझे मारने के लिए ढून रहे हैं फिर भी तो सही सलामत है यह देख इनका क्या हाल बनाया मैंने आज के बाद तेरे उपर कोई भी आँख उठाने की कोशिश करेगा तो उसका यही अशर करूंगा परलोग पहुचा दूंगा उसको क्या है कि अगर मेरी कोई छोटी सी भी मदद करता है तो मैं उसकी लाइफ सेट कर देता हूँ और तूने मेरी कोई मामूली हल्प नहीं की है दोस्त आज के बाद तू मेरा गॉड है और मैं तेरा बॉड़ी गाड एक बार तू अपनी जिंदेगी की चावी मुझे दे दे फिर देख इन जैसे लोगों की जिंदेगी पर कैसे ताला मारता हूँ तू स्टेप पाइ स्टेप मेरा कमाल देखता जा यह तेरी रक्षा कर समझ में नहीं आता मैंने उसकी लिए किया क्या है मुझे बिना बताये तुमने उसकी कोई मदद की मैं कोई संथ नहीं हूँ जो मदद करूगा मैं गुंडा हूँ लेकिन उसे देख करके तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई बहुत बड़ी वज़ा है वो जिस से मिलता है जिस से उसकी जान पहचान है और जो भी उसके रिष्टेदार हैं उन्हें यहां लेकर आओ इंस्टिटूट खोलने के बाद ज्वाइन होने के लिए इतने सारे लोग पहली बार आए हैं वैरागी भाई ने बुलाया है चलो स्टेंट मास्टर हूँ हूँ है देखो समूंदर के पास तुम गह तो मज़ा आयगा और वहीं समूंदर अगर तुम्हारे पास आयगा तो सजा वैसे वहीं तुम्हारे तो बैरागी को जानता है ना मैं तो जानता ही हूं उसका नाम सुनते ही लोग डर जाते और वो मेरा नाम सुनके डर जाता है यही है यह अगर यह बैरागी है तो मैं बिल ला देनू समझा मुझे तुम्हारी बात समझ में आ गई भाई तेरा ओफिस बॉय गणेश कहां है अरे बाबरे तुम्हें भी परिशान किया एक बाल बताओ भाई सिम यहां होता है और अटोमेटिक नेटवर्क वहीं पकड़ता है अगर उ बाई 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 यही है गणेश की लवर का घर एचली वो पहले मुझे पैर करते थी बाद में उसकी लेवर बन गई मतलब जमीन हमने तयार की और खेती वो कर रहा है मुझे में क्या कमी है बाई हमारी जवानी में घुन लगा है वेजाक सिटी में चूट टेकने वाला प कि भाया कि मेरी बहन से कोई प्यार करता है ये बात तुम लोगों को पता होती हुए भी मुझसे छुपी रही इसका जवाब है तुम्हारे पाफ चुप हो जा तू जिसे प्यार करती है उसे भूल जा बहुत जी लिया मार डालूंका उसे इस अपने बाप को नहीं छुड़ा तुम मेरा क्या हाल करेगा अरे बाब्रे भाई सारी बाई कसंसे मुझे नहीं पता था कि वह आपकी मैन है कुछ मुझसे गलत निकल गया तो माप करता हूं क्यों बहुत बहुत चालाक है वो मुझे टागेट बनाने के लिए उसने मेरी बहन को ट्राइप किया नहीं छोड़ूंगा मैं उसे हां इस बार में यहां आपके लिए नहीं आया हूं तुम्हें फोन करके मैंने ही बुराया है तुम जिसे प्यार करते हो वो मेरी बेटी है तुम जिस बैरागी को ढून रहे हो वो उसकी बहन है मतलब बैराग यह आपका बेटा है वो क्या है यह जानने के लिए तुम्हें पाश्ट जानना होगा कंघरिवाइशwalk है नमस्ते लाइं तुमारी एक बेटी है ना कहा ओना हमारी बेटी कमारी तो भी भी शादि हुए हमारी बेटी कहा से जाएगी तुम्हारी शादि हुए Sense साल होगे और तुम्हारी बेटी को हुए साथ साल हुए लगता है पागल खाने से सिधे यहीं आया है चलो हमारी शादी को आठ साल हुआ है और हमारी एक बेटी भी है बहुत सोच समझ कर मैंने अपनी बहन के लिए तुम्हें सेलेक किया है फ्यूचर में वो मेरे रास्ते का रुकावट बन सकती है इसलिए आज से तुम दोनों ही उसके माबाप हो उसकी परवरिश अच्छी तरह से करना तुम्हारी जरूरते पूरी होती रहेंगी वरना बैरागी को देखने वाला आज तक जिन्दा नहीं वचा अच्छा हमारी बेटी कहा है इस तरह सहस्तरा के सा साथ यह सारी दौलत भी मुझे मिली जो कुछ भी है शहस्तरा के वज़े से उसने आज तक मुझसे कभी कुछ नहीं मागा सिर्थ तुम्हारे अलावा उसे कहीं दूर लेकर चले जाओ बेटा और शांती से अपना जीवन जीओ क्योंकि बैरागी कितना खतरनाक है यह मुझ कियो भाई मुझी को डूंड रहे हो ना कितनी तकलीफ यू ले रहे हो एक कॉल कर लिया हो ता मैं खुद आ जाता है कल सुभा एंटियर सेंटर के सामने सावित्री होटल में मिल लेते जल्दी आना नाश्ता साथ में करेंगे है बुऽा है बुछ है डाना वे, अधर है यह खर को फे आ教 pole डिया यहाह है बुछ्छ नृ बुछ ध्व बुछ १॑ बुछ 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 अग्梧ी का आदम यह उब है इक यहां यह रहागी भाई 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 कि हो इसे दिनों से आज के नाम के सारे दिना भाई अब चुप करो तो बहाई भाई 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 अब बेब अगूफ क्या उलाद हूँ ऐसे घूर के क्या देख रहा हूँ बताना चाहिए था ना कि यही अपने पहरागी भाई बारो भारो मुझे घूप बारो भाई तुपर से मारो भाई भाई इसका फून कि यह वाले जंक्षन पर तुम्हारा पोस्टर लगाने की टेंशन में आजाओ ना बाई वहां से हिलना मत मैं अभी आ रहा हूं नहीं वहरागी पूरी सिटी में लोग आज तुम्हें पहचान पा रहे हैं यह सब उसी की प्लानिक की वज़ासे है उसे जो भी करना था कर चु हलागी भाई है अब चल रहे हैं राइट हो या रॉंग मुझे नहीं पता लेकिन हरे कॉटो पे तमारी फोटो लगा जी कहा है तु में चौराय पे तमारी फोटो देखके लोग सीटी बजा रहे हैं मुझे बड़ा मसा आ रहा है मैं पहुच गया ता है तु अरे पलेट तेरा ध्यान की दर है भाई अधर अधर तु मैंने कहा पलेट तेरा ध्यान की दर है भाई मैरागे भाई को पकड़नी के लिए इसने मेरे को ही उल्लू बना यह पोस्टर निकला हीरो आइसा ही लगा ना भाई जरा एक फोटो हो जाए यह मोटे तु भी आजा भाई आट डालो ना अब यह फोटो को मैं इंटरनेट पे डाल दूंगा तो इंटरनेशनल लेवल पे हो जाओ के ट्विटर में ट्विट सहोंगे फेस्बुक पर लाइक सहोंगे वाट्सेप पे कहेंगे वाट्साप जरो ताली बजाओ इसके बात तो तुमारी वाट लग जाएगी पतब इतने फेमस हो जाओ कि हर जगा बैरागी ऐसे शेर की तरह खड़ा हुआ मिलेगा अब भूल गया बाई आज से ठीक 15 साल पहले उस जापानी गार्डन में उस भवानी के साथ मेरी नोगजोक हो गई थी उस दिन क्या हुआ था बुझे मारने की हिमत किसने की तो मैंने ही मार आंकर स्वारी बॉल दै दीजिया क्या हो आंकर वाट कर रहा है तो इसे क्यों मार रहे हो तो कौन हा रहे है मैं इसका प्रेंड हूँ वो ना मेरे पहर पर चोट लगी थी तब इसने बैंडेज बांदी थी इसे कुछ मत कहना चोटी सी तो चोट लगी है दवा लगा लो ठीक हो जाएगी एसे नुबॉल लेकर आ हां वाह मैं कौन हो तु जानता है क्या नहीं जानता हूं अगर जानता तब भी एस भात करता है अगर इसे कुछ भी किया तो चुप नहीं रहाएं salt अभी कुछ नहीं करूंगा जब मैं पड़ा हो जाँगा तुम भूड़ा हो जाएगा तब मैं आकर तुझे मारूँगा तुछे अभी खतम कर दूंगा चूल तो इसे इस चूल तो तो प्रजो तो इसे लोगों को मार मार कर तुम बैड मैं बने लेकिन मेरे लिए गॉड मैंन बने अब किसी को भी मारने से पहले उसके आसपास वाले को पहले मारूंगा कि रोगो रोगो आजाओ आजाओ अरे गनेश सुनु मैंने बैंगलूरू के लिए तुम दोनों यहां से चले जाओ इसका टिकट भी बुक कर ले अ अग्या तुरी बैन मुझसे प्यार करती है भागनेल की सोच नहीं मेरे साथ हिम्माद है तो रोक ले मैं ऐसा कहूंगा यही सोच रहे हो ना सैस्त्रा तुमारी बैन है यह पता चलते ही मैंने अपने लव को लॉक अप में डाला और इसके साथ जो भी मेमरीस थी उसे डिलीट कर दिया तेरी बैन से ज्यादा मुझे तुछ से प्यार है अभी तक नहीं समझा तेरे लिए अपने प्यार को कुर्बान किया मेरे लिए तु बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है लव मेरे लिए आम है और तु मेरे लिए खास है तेरी लाइफ तु मुझे सौफ दे दिंका चिका दिंका चिका कर दूँगा आज तक कभी किसी को नजर नहीं आया आज वही बैरागी हर किसी को नजर आ रहा है और उसकी जलक पाने के लिए शेहर के लोग बेता अरे भाई तीवी तोड़ोगी क्या अरे यहां बिल भरने के पैसे नहीं है और तुम टीवी तोड़ा है उसे नहीं छड़ूँगा मार दूँगा उसे उसे मारने से पहले उस गनेश को मारना चाहिए उस कमीने की वज़े से बैरागी मिसो गया इस पार दोनों को एक साथ है और वो तो बैरागी का फैन है उससे कैसे मारोगे भाई चुप चाप टैबलेट कर लो उन दोनों की मौत मेरे ही हाटों आगी नसीब खराब होता है तब ऐसा ही होता है कभी टॉर्च लाइट के जैसे किसी को नहीं दिखाई देता था लेकिन अब स्ट्रीट लाइट के जैसे रोड़ पर आ गया देखा भाई तुम्हारे बाहर आते ही हर तरफ खामूशी चागई कउवा भी काउं काउं करके उड़ गया पेकिन जाते जाते वो मुझे कुछ बता गया है उसका और तुम्हारा जरूर कोई लिंक है अब क्योंकि कउवा शनीदेव का वाहन है पहले यह आया तो के पूरे शहर में घुम रहा है अभी तक उसे किसी ने क्यों नी पकलता है अपने पकड़ पाएंगे सर उसे पकड़ने के लिए दिल्ली से एक विशेश आ रहे हैं उनका नाम है के कटपा पुलिस की वर्दी में साथ-चाथ शेर हो उनकी एंट्री के बाद नो कमेंट ओनल लोगी हिरन तब तक जिंदा रहता है जब तक शेर से सामना नहीं होता शेर के सामने आते ही खेल खत्म अगर मैंने खोली चलानी शुरू कर दी तो शंशान में जगें कंपड़ जाएगी अभी तक मैं 909 में इंकाउंटर कर चुका हूँ अरी यह कोई MRP है जो बार-बार र तो एक अपनी लाइने बोलता हूं समझ मैं आया कि लहीं लेहीं यू अर अंडर अरेस्ट कोई आरा गैरा नहीं हूं कटपा कटटकटकटपा हूं तो कटपा हो या खाली डिपा काकी वर्दी पोस्टमेन भी पैनता है और रिक्षेवाला भी पैनता है अब क्या बता हम सभ जोगे ना लेडी को देखकर कैदी समझते हो पिलर को देखकर किलर समझते हो अन्दे और बहर रहो तूँ अम्द्भाइ प्रते हैं ये सबूत हाई किया तुम्हारे पास इसके पीछे गुंडे लोग भूम रहे यह सीची टीबी कैबरा पे रेकॉर्ड हो गया है और रेकॉर्ड को कोई बदल नहीं सकता चीची गुंडे उंडे नहीं इनके रेलेटिव से इनकी जॉइंट फैमिली है माँ बाप चाचा चाची मामा मामी साला साली बड़े भाई छोटे भाई भांजा और भती जे अब आप हैरान हो जाएंगे बहुत बड़ी फैमिली इनकी इतने लोगों को फैमिली नहीं कहते हैं मौहला कहते हैं अरे वाँ हीरो के लाइन पर क्या पंच मारा मैंने अगर सच में फैमिली मेंबर है तो कहीं तो इसका घर होगा जहां यह अपने परिवार को साथ रहता होगा चलो दिखाओ इसका घर सर देखिए यही है इनका घर भाई राजू ब्रिंदाम मेकेनिक का काम करने वाले का इतना बड़ा घर वो क्या है ना भाई दिन में पंक्चर बनाते और नाइट में वेंचर करते अगर घर में इसकी फैमिली नहीं मिली ना तो तेरे भाई को शहर में दोड़ा दोड़ा कर मारूंगा यह बैरागी है यह भाई राजू अभी पता चल जाएगा चलो अंदर मुर्गा गया तेरी पड़ोसन का अरे चुप हो जा ऐसा बिसुरा गायक मने आस तक नहीं देखा वाले में तू शंकर कुमारू साहब देखने में तो गोल मटोल गरनेश जी की जैसा है इस इसका नाम शंकर किस ने रखा इसकी मा शंकर जी की फिल्म देख रहे थी उसी वक्ति यह पैदा हो गया सर यह लोग कभी है सर राजा राम मोहन राम सीता राम रोट पर जाडू लगाने वाले जैसे दिख रहे हैं कभी कैसे होगा सर दिखने में ऐसे बाकी बहुत इज़द अब दॉक्तर है यह समझ गया क्रिकेटर के साथ इंजिनियर भी यह क्या कॉमिनेश कर रहे हैं सर इन लोगों को मेकैनिकल इंजिनियर बनाने के लिए भाई राजू को मेकैनिक बनना पड़ा सर चलो जाओ तब लोग कुर समय नहीं है या लेडिज भी लेडिज पराय वो लोग और्थोडॉक्स है तो मैं मेट मैक्स हैं हम सब एक ये फैमिली की लेडिज हैं तुमसे पूछा क्या को दर असल पुलिस के सामने साच बूलना पड़ता है अब यह क्या है लगता है जैसे आइपेल जीत कर आए हो और यह आरती लेकर आई है वह क्या है ना सर भाई इतनी महनत करके आए इसलिए बहन आरती उतार नहीं है भाई बिन लादेन जैसा दिखता है और बहन ब्रिटिश की राणी के जैसी यह क्या कॉम्बिनेशन है आप चलो भाई पहली अपना दाया पर नंत रखी भाईया वैलागी की मार खाकर इसके ब्रेन का एक नस कट गया है यह कब कनेक्ट होता है कब डिसकरेक्ट होता है इसे मदर और फादर हैं तो यह लोग कौन हैं बड़ी मां बड़े पापा वो लुक स्मॉल मदर मतलब चाचा चाचा बिलकुल सही पकड़े हो तुने अच्छा मैच किया यह कौन है बिजली के खंबे के जैसा हमेशा इसके पीछे क्यों खड़ा रहता है मारूती नाम है इसका हमे बास कर रहा है इसे कोन अपनी लड़की देखा अब यह क्या बोल रहा है यह कह रहा है एसी डाल दू क्या दरसल क्या है आपको बहुत गर्मी हो रही है इसलिक है ठीक है इवेंट मैनेजर के जैसे सब कुछ मैनेज कर दिया अच्छा तु इन सारे लोगों का क्या लगता है अब क्या बोलू यह मेरे होने वाले पती सर यह क्या है यह तो बहुत शर्मारी है लब मेरे जना नहीं यह कोई भी एक भी रिष्टदार नहीं है इस घर का नौकर अगर मैंने जुबान खोल दी तो तेरा काम तमाम हो जाएगा आपको जो भी इंफोर्मेशन चाहिए मुझ तो मैं क्या बताने जा रहा था सच चाय चाय बीते में आपको बताता हूं यह क्या है लेमनटी सर तो दी शक्र के जैसा गठ्या आप पीलो सकता है मैं तुझे बताता हूं कि चाय कैसे बनानी चाहिए आदा लिटर दूद लेकर उसे गैस पर रख दो उसमें थोड़ा सा श रेल िंजन वाल रेनारो प्ट्सक्रा रेस्ण सावांड का मैरे मारने शाय मेर मारे के कैंड यूप तुम्हेँ पता है मैं कॉन हूँ क्यों तुझे निसक्राहिए ह मुझ से मुझ से बात करें तो प्र फ्लोर से अब आपकी समझ में आ गया ना यह बहरागी नहीं भाई राजू यह क्लियर हो गया अब आप जा सकते हैं तुने जाने को बोला इसलिए नहीं जा रहा हूं यहां वापस आने के लिए जा रहा हूं यह बात व्याद रखना यहां जरूर आऊंगा अगर मुझे सबूत मिल गय को ली मारूगा सब मर जाएंगे लाइन हाल टेट अब आपको लगता है मने यह सब कट्टापा सब डर के किया है बिल्कुल नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता आप इस तरह अकेले रहते हैं इसलिए आपके लिए फैमिली सेट कर दिए कि मेरे भाईया पहले कभी नहीं आया थे सब तुमारी वज़े से हुआ है आम सो हापी तो इस मौके पर तुम्हें एक ट्रीट दू कैसी ट्रीट यानि मुझे लगा खाने की या पीने की होगी लेकिन यह बहुत बाड़ू ट्रीट थे वह देख लेता तो अब तो हमारी श लेकिन मैं तो समझा था कि ब्रेक अप हो गया है यह देन यू आप लुग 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 यहां पर क्या करने हैं और भाई वह गनेश आना वापन के पास आया था अब अब अन से बात करने के लिए क्या बोला उसने तुम सब को यहां इसलिए बुलाया कि आए कि बहरागी वही तुमसे बात करना चाहते हैं यह क्या बोला इसने बोला क्या वही तो क्या बोला उसने उस बैक्डराउंड म्यूजिक में कुछ सुनाई ने दिया तो तुम लोग रोई क्यों थे उस म्यूजिक में मस्त सील था बाई यहां यह बैक्डराउंड म्यूजिक नमस्ते मास्टर जी आजा सेनु आजा माजी कैसी है आप मैं ठीक हूं बेटा हम गाउं से आ रहे हैं यह जानकर भी अमारा बेटा हमें स्टेशन लेने नहीं आया इस बात से मुझे बड़ी खुशी है क्यों मास्टर जी मैं चारा प् बैक्डराउंड में चीटी और कभुतर की आज उसी कहाने पर फिल्म बना रहा है वहरागी ने उसकी जान बचाई यह बात उसके दिल पर असर कर गई थी और उसकी तस्वीर लेकर उसकी हेल्प करने के लिए घूमता फिर रहा था इसे अवाइड करने के लिए मैं अपनी लेकर भद्राचलम चला गया था पर इतने सालों के बाद भी वो बात इसे याद रहेगी यह मैंने सोचा नहीं था लेकिन उसने तो सोचा यही है उसका करेक्टर वैरागी आज के दिन पूरे शहर में इसी बात की चर्चा होती रही कुछ लोग इसे ही वैरागी मान रहे है और कुछ लोग इसे पबलिसिटी स्टांट कह रहे हैं पर इसके बारे में अब चैनल चैनल चेनल करो मुझे मेरा सिरिल देखना है मेरा चैनल लगा पेवरिट चैनल है पहले मेरा चैनल को शलदी लगा च्छरा गटरा ए ऑंकर वे decisor करड़ Su ओना तक इन सबको बाहर निका कि तुम वही वैरागी हो तब तक का सारा किया धरा मिट्टी में मिल जाएगा और तू ही उससे बैरागी बनाकर बाहर लेकर आया और तूने ही उसे भाई राजू बनाकर उसकी फैमिली भी बनाई अब आगे तू क्या करने वाला है बता था कि शेर को घास खिलाओगे तो वह नहीं खाएगा खिलाने वाले को खा जाएगा आखिर तू ऐसा क्यूं कर रहा है यार अपने स्टिस्फेक्शन के यार तेरा स्टिस्फेक्शन से भी ज्यादा डराऊना लग रहा है ओ देख यह सब बहुत हो गया अब बंद कर यह सब सुन् मेरे सबने सबनाया है वह सब में стать घर करके बता दूगा अब भी जाके अब भी बताता हूं अब भी बनेश तूहहेँ के साथ के साथ से लिए लगए एलोगर था आटेस्व रिसॉट से मसाज रिजोट नहीं मैंने कहा मांसा रिजोट मुठी को जब मूद हो तब मूद हो चले चाहिए और राष्टे कार में थे पुछ से कुछ काम था गया अब तू ही तो मुझे कुछ बताने वाला था पाड़ी मसाज के सारा ट्रिंग प्री है चलो में क्या तेरी तो चलेगा क्या ओके गाइज मैं चलता हूँ कटपा का फोन आया है इस इसे फोन करता हूँ इसका बैड मार्निंग होता है इस कटपा का नाम सुनते है पंची पानी नहीं पीते है आपका नाम सुन के क्यों पाइगा जब प्यास लगे कितब पिएगा न अब अभी बिलकुल मत आईयो हम लो अभी घर पर नहीं हम लोग बहार रहें तो तुम लोग कहाँ सुबह सुबह सारे मर्द लोग वॉकिंग करके फिर जॉगिंग करके अभी आपके साथ फोन पर तॉकिंग करके बाजार में बस एंट्री कर रहें इस बाजार में आड्रेस बड़ा कन्फ्यूजिंग है आपको मिल नहीं पाएगा बैजाग के हर एक बाजार को मैं जानता हूं तुम लोग कहा हो ये बताओ मैं अभी वहां आता हूं हमारे गड़ से निकल कर ईस्ट की तरफ जाके एक् वहां से यूटन ले लिजी फिश मार्केट आएगा एक पचीस केजी मचली लेकर आऊं क्या वेजिटेरियन मचली कैसे खा सकते हैं अरे इसने तो जबरदस्त पंच मार रहा है एक दो कदम आगे बढ़ जाईए फिर राइट ले लिजी वहां पर तो सबजी बाजार तुम लोग कहा हो यह वताओ कटपाजी मुझे आप दिखाई दे रहे हैं आप आप वहीं रुकिएगा मैं बस दो मिनुट में पहुंच रहा हूं जाना नहीं है ओके बाई दो मिनुट में तो फ्लाइट भी नहीं पहुंचा पाईगी समाज गया ना कितनी स्पीड में जा हाँ पीछे कर आप हूं जाम है मैं तो तुम लोग यह नहीं थे अप आगे देख रहे हैं इसलिए मैं आप चुल तो दिखाई नहीं दे रहे हैं आत में थैली कर दो यकिन हरो सार म सब्सक्रूदी करिद में शायक है में लिया हैं चोके सब्जी चीज में खरीद में उसाते हैं आ इसा लग रहा है जैसे तुम लोग सबजी खरीद ने ही करने आये हो क्योंकि जब से तुम लोग इस बाजार में आये हो यह चोर बाजार लग रहा है, जबान समहा लिया इंस्पेक्टर, यह क्या कह रहा है, फेज देखकर प्रोफेशन, ब्रेस देखकर डेफिनेशन, आइस देखकर इडेन्टिफिकेशन, जस्त ऐसे ही देखकर है first verification next confirmation उसके बाद notification I don't like this kind of confrontation if you are putting me in irritation my anger will become sensation stop your over action I am an ocean I have one station that is police station you are in frustration चुपो जाओ वो कितना खतनाक लग रहा है शक्ल से ही वो सबसी खरीदने वाला नहीं लग रहा है अब खाली फोकट गाली मत दीगे सर यह 24 करेट्स का सोना है मुझे तो यह कहीं से पीतल भी नहीं दिख रहा है तो यह सोना कहां से लग रहा है यह क्या कह रहे है आप बैंग करतने भोले हैं सर कि विपाशा पासू को देखकर बस समझ को से पकड़ने जाते हैं आप अगर हैंज अप कहेंगे तो थम्स अप या सेवन अप समद लेंगे सर भाई को सिरफ खाने से मतलब है पीने से इनका कोई लेना देना नहीं है गुण शेकर से गुण विनायक से वि में आजाओ अभी नहीं छोड़ूंगा मैं तीछे अब क्लियर हो जाएगा अगर इसने हथियार उठाया तो कन्फर्म हो जाएगा ये बैरागी है उसके बाद खेल खत्व सुना अभी तरवार उठाओगे तो कन्फर्म हो जाएगा तुम बैरागी हो यह क्या सर यह अपनी पुलिस अकैडवी की तरह भाग रहे हैं है यहां सिर्फ चार पुलिस है वहां 400 पुलिस मिलेगी पहजान लिया तो काम तमाम यहां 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 जब तक तुझे मार नहीं दूंगा यहां पीछा नहीं चाहूंगा हुप मिलेगी के उये हैं अब बीचा कर पाल दो कल दो क्यासएब क्यच्व לחिट जब एल एव एं कर दो केे उता है जब कर एंदो क्यों है टाइ एंदो अछते है चाप जय काप करें, करेंट बब tarत शुंग शुख सुख भ div क्या देख रहे हो तो देख रहा हूं कि पेंडिंग अच्छी है या पेंडिंग करने वाली तो देख लो कि अबे रोक लें कंट्रोल कर अपनी आखों को परना पता नहीं क्या हो जाएगा गड़ड़ हो जाएगी कंट्रोल क्यों वे यह लड़की तुझसे प्यार करती है और तु इंकार करता है तु दिखने में मेरे जैसा लेकिन है नहीं तु मेरा डुपलिकेट है तु तु यह दिखाना ओवर एक्शन अइसी लड़की को लाइन मारने के लिए लोग लाइन में खड़े रहते है और यह तुझे लाइन मार रही है पैन में जैसे चिपकता है और तु इतना गाप दे रहा है तु मेंटल है क्या सेंटीमेंटल मैं अभी उससे प्यार नहीं करता है आखि और उसके लक्षन देख सुन पास से दूर जाने के लिए एक मिनिट काफी होता है लेकिन दूर से पास आने के लिए जिंदेगी निकल जाती है जो तू बोल रहा है मुझे बिल्कुल सही लग रहा है चांड जैसी लड़की तुझे देख रही है और तू अपनी शकल चंद्र सर्व बैरागी की जिंद्गी के साथ खेल रहा है और आप इत्म नाम से पेपर चेक कर रहे हैं ये लिजे सर उसे अभी फोन कीजिए और सब को छोड़कर आने के लिए कहिए सर क्यों आने के लिए कहूं उससे कहूं कि जो कहानी सुनाई थी वो गलत है तुम सबको सिर्फ कोर शिक्षाप्रत कहानी की कहानी याद है पर उसके शिक्षा अची तरह याद है शिक्षक होने के नाते मुझे उसकी आज्ण पर गलब का अनुभव हो रहा है गणेश के टुकडे टुकडे करके उसे काटना होगा मेरा नाम सुनते ही पूरे शहर में तहशत फैल जाती थी और अब उस पुलिस वाले के डर से मुझे भागना पड़ रहा ऐसे ही जलता रहा तो इस शेर को चूहा बनना पड़ेगा वो इस वक्त मेरे साथ जो भी कर रहा है वो उसे बहुत भारी पड़ेगा उसकी जिंदगी में मैंने सुनामी नाला दिया तो मेरा नाम नहीं अरे वाह तुमने कितनी साही बात बोली उसे पकड़ो अब मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल साही कनेक्ट कुआ हूँ उस कमिने बेहकु बना के मेरी शौट फिल्म बनाई लेकिन तुम्हारा लिए तुछ ने बीच में घुषने की ज़रूरत नहीं है ऐसे रिटार गुंडों को अपने साथ रखोगे तो तुम्हारा सबना चोड़कर मेरे जैसे कुम्खु बेच के साथ गुमना चाहिए जिं अपिक पंद कर दो सोडा करा सोडा कराने के लिए मैं कोई सोडा माश्टर नहीं हूं मैं रिंग माश्टर हो यह पिर से रिंग माश्टर बन गया है तो ठीक है, अपनी रिंग में जा यह सही क्या वोला। ऐसे क्या वोला तुमने अभे तु कुछ भी कर जा कुछ भी नहीं तुम्हें क्या चाहिए ये बोलो तु यहां से जा ठीक है जाता हूं भाई आपको यहां एक बात बताने के लिए आया था अब जाके मुझे याद आया है घर में दूद का पैकेट खतम हो गया है यह लेचा दूद लेगा आज रात ही उसे मारना है किसी भी तरह से भी यह उपाएगा अपने सारे लोग से बाते मानने लगें तो फिर बाहर से आद्मियों को बलाओ कि लगता ही एक कभवाली का बैच भाई को छोड़ेगा ने भाई के उचने से पहले इन्हें सुलाता हूं कि क्या ने भाई को मारना आया था क्या मेरे होते भी नहीं मार पाएगा तक तेर मेरे पंच की वालेडिटी बहुत है या टाइम पर लग जड़ा है मैं कैसे मार रहा हूं तुम लोग कैसे ओड़ रहे हूं मेरी समझ में नहीं आ रहा है यह टकले मैंनच से सीड़ी चड़कर उपर आया ना शॉटकट से बहिज देता हूं तुझे इंजॉय दी एंटी ग्रैविटी इफेक्ट सारी भाई वो कपाली के छोक्रे लोग आपको मारने के लिए फिर से आये थे आपको डिस्टब ना हो इसलिए उन्हें सुलादी है मुझे नहीं गणेश यह सब तुझे बारने आये हैं इन लोगों को मैंने ही दुनाया है अगर मैं मर गया तो आपको बचाएगा कौन मैं अपके बैक्बोन जैसा हूँ यह सब लाइटली लोग जाओ सोजाओ ओके मैंने बोला सोजाओ यह मेरे लिए बैक्बोन नहीं बैकपेन है इसे अभी खत्म करता हूँ नेताओं के जहासे में आकर वोट डालने वाला में वोटर नहीं हूँ शूटर हूँ तुम्हारी याको का गुस्सा बता रहा है कि तुम्ही बैरागी हो इतने दिनों तक मैं इसी सीन का वेट कर रहा था अब तुम्हारा सीन खत्म हो गया समझे यह तो सिर्फ ढरा रहा था अब तुझे अंदर टालूंगा अपी बर्थ डे टू यू अब यह क्या है अब इंग्लिश में वीक है इसली मैंने हिंदी में लिखा है इन्हीं का बढ़ दे हैं गब वहा था इसका जन्म बताता हूं सर हमारे भाई उननीसो सतत्तर में सात्वे महिने की सात तारीक को साथ बज़कर साथ मिनिट में रोते हुए पैदा हुए अब ये तुम सबको रुला रहा है अब तलवार आंखों में गुस्सा लग रहा है जैसे किसी को मारने जा रहा है मारने के लिए नहीं सर कट करने के किसी का गला कट करने केक सर केक काटने के लिए को इतनी बड़ी तलवार नहीं उठा था तो बड़ा केक भी चाहिए और बड़े केक को काटने के लिए बड़ा हत्यार भी तो चाहिए ना प्रश्ण चाहिए जितना भी बड़ा हो जवाब त अपनी बेहन को और अपनों को पहले केक खिलाते हो ना यह क्या भाई आप और भूल गें नेक्स्ट अपने पैरेंट्स के पैर चुआ और उनके आशिरवाद लेलो जल्दी अरे यह सेंटिमेंट है या मैनेजमेंट है इंजोईमेंट सार वाई इनको भी खिलाओ गुलेट से तस्वीर बनाई इंग अब अब जोग दोनों बिल्कुल पसंद नहीं विलाल इस वक्त तो तु मुझसे बच गया है लेकिन तुझे सब्सक्राइल पहुचाने के लिए मैं यहां बार-बार आता रहूंगा यह फेकू के रियक्शन से आप रिलेक्स रहो जाओ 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 सब्सक्राइए यह तेरा कैसा बड़े सेलिब्रेशन है तु इतना हटा-कटा मजबूत आदमी है लेकिन तुम्हारा दिमांग अभी भी बच्चों जैसा है तुम्हे पता है ना वो तुम्हें कितना बेवकूब बना रहा है या फिर तुम्हें उस बारे में कुछ भी नहीं पता है तू कौन है तुझे पता है कौंग फू मास्टर और मैं कौन यह कौन नल्लू स्वामी वो क्या है केक अब तु जो कहेगा मैं यकीन करूँगा अब बोल है है पी बड़्डे टू यू बड़्डे केके बड़्चकलू क्या बटर स्कॉट मैंने उसके डेथ डे का प्लाइन किया तो उसने मेरा ही बर्थडे प्लाइन कर दिया मेरी फेलिंग्स से तूसे कोई मतलब ही नहीं उस अब तो उसके प्यार के नाटक से मैं परेशान हो चुका हूँ मैं उसे मारना चाहता हूँ पर कुछ और ही हो रहा है उसका गुस्सा बढ़ाने के लिए उसे जबरदस्ट चूट पहुंचानी होगी उसके माबापको खत्म करता हूँ मुझे आने में थोड़ी देर होगी मुझे एबियन कॉलेज में एक एक्जाम के इन्विजिलेशन के लिए जाना पड़ रहा है तुम कॉलेज में ही आजाओ हम वही से फंक्शन में चले चले चलेंगे ठीक है वही आजाना आज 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 जितना जानता हूं उतना ही लिखाओं बागी काप सम्हाल लीजेगा आज आज आम के पास पर्ची आज पता है गनेजी ने भीचा आपको उसलजे भीड़श का पर भाहां ऐखाव। प्लीज भई प्लीज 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 ओओ इतनी जल्दी हो गया तो फिर से एक्जाम दे दूगा मर गया तो अब इस्टाप राइटिंग और यूरांसर शेट्स अब तुम अभी एक्जाम दे रहे थे ना कहां जाना है पेट्रोल खत्म हो गया लगते आजो मेरी गाड़ी में आकर बैठ जाओ क्यों बेठा एक्जाम तो ठीक गया ना क्या हुआ ऐसे क्यों घूर रहे हैं तुम मुझे बहुत देर इंतजार करना पड़ा अरे बापरे चली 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 वहां की सारी अरेंजमेंट्स हो गई है लेकिन इंगेजमेंट रिंग तो हमारे पास है जी क्यों इतनी टेंश बहुत ज्यादा समान है इसे तू पकड़ ले बूड़ी हो गई है ना ज्यादा वजन नी उठाय जाता है असे पकड़े रहो बेठा तुम यहां क्या कर रहे हो यह क्या वाई एक्जाम हौल से मैरेज हौल तक आपको गाड़ी में बिठा कर लाया गया अभी आपका इंगे दूले वालों की तरफ से मेरे माबाब आपको यहां दूला बना कर लेकर आए और मेरा इंगेजमेंट क्यों आप फिर से गारेज ने चले जाए इसलिए आपकी मैरेज सेट की है वर्थडी में जैसे केक काटते है ना वैसे ही टुकडे टुकडे कर दूंगा मैं खटम कर द लड़की का बाब कॉन है सारे अरेंजमेंट बिल्कुल पुकता है ना आप ऐसे गया तो आपको कोई दूला नहीं समझेगा शादी में काम करने वाला समझेगा जल्दी से कबड़े बदलोर चलो अब देखना यह है कि यह शादी कैसे होगी थांक्स सर जी क्योंकि शादी तो आप ही करवाने वाले हों मैंने क्या कहा और यह क्या कह रहा है टाइम हो रहा है दमाद जी कहा है वह रहे हाई दमाद जी सर तुम कौन इस एरिया का सी आई हों सर ठीक तो यहां पर जितने भी लोग हैं उन सब पर अपनी नज़र रखो मुझसे बचकर तुशेर के कुछ भी अगर गरबड के तो बुलेट सिधे अंधर वह फायर ब्रैंड है तो मैं फायर एंजीन हूं भाई मिस्टर भाई राजू इस इस माइफामिली हमारे भाई सिर्फ भाई राजू ही नहीं है भाई राजू बी-ए-म-बी-ए-म-कॉम-म-C-A-L-L-V-L-I-C-L-I-C- काम करते हुए उन्होंने सारी डिग्री की पढ़ाई कर ली मेरी बेटी भागी लक्ष्मी अगर्ल विगण वाग्यासिक यह मुझे बहुत पसंद आया एक बार शूट करके देखो प्लीज जादी की बार शूट कर देना आखिर जाएगा कहां यह हमारा घर जमाई बनने व देख लगता है तुम बहुत इंटलीजन्ट हो मैं सिर्फ थाड़् डिग्री की बारे में जानता हूं इन सब डिग्रीस के बारे में नहीं इन सब डिग्रीस पर मेरे भाई की अच्छी ग्रिफ है वह तुम्हारा नॉलेज़ टेस्ट करने वाला है ओके वो कुछ भी स्टीम इंजन का अविशकार किस ने किया? पलने ने कंपे एंटनेफ किया रहता है न फ यहां प्रत्त ने कंपे जिल चाहिए लोकान स्टाहिए लोका एक यहां न वह लिक ओप Tong प्रेटा थसी अब है कि भ और शिल्डा इंग्लिश्में क्या कहते हैं अब न है पूचिनौ पूछी दाफकी इंडियन कांग्रीश की स्थापना फ़ीं हुएं करेक्ट है एस दो बार को सींबाल कि एप लुणताаменagar यह तो डॉलर को भी कट कर रहा है मन में एक सवाल है आपने सारी डिग्रिस तो हासिल कर लिए फिर ये एंबीबीएस को छोड़ दी भाई को ब्लड से डर लगता है ना एक खोने को ब्लड से डर लगता है अब बस करो ना डाड़ी इंटर्वी खत्म हो गया ना आप शूट कर सब्सक्राइब करने के बाद स्टेज पर यहां कौन सी मुश्किल है मताओ कौन सी स्टेप देखना चाहोगे आप वीना वाला स्टेप दिखाओगे करना試 यह परें और ना कर अभरों धूराना स्टेप कर निल अब बाद सिस्टेप करव बाह स किज अभी नया वला दिखाएगे भाह यह अब ऑला असाना पर ना तुम थो मेकैनिको ना पंक्चर बनाने बारनी निकालकर बोल्ट निकालते हैं ना पंचर बनाते वक्त अवा भरते ना अलका अलका पिछवाड़े को हिलाते रो ऐसे बस हो गया सिर्फ वो लोग रांस कर सकते हैं हम लोग नहीं कर सकते क्या क्या है कि यह भी लगडा बस्यादा है ना तो हम लग दूसरे लोकेशन पर जाते हैं कुडिने को हसी है कमर उसकी जपिस है जानमारे दासे ते चुराई मजे से पिंडा मिला पठाक से तिंच चुदाया पठाक से प्यार के बजा शे छाखा गया होटो से जुम्बा मेर जकना, जुम्बर जुम्बर जकना, जुम्बा मेर जकना, जुम्बर जुम्बर जकना से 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 सा तुम कुडी सिपर है, इरादा क्या है, तेरा बता दे कुडी तु है सिपर टॉप ले, दिल का ती लैप टॉप ले तके तर्च पया है जत्पान दोर पत्ल खख़ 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 खखंग खख़ उस धुतानर खुले हुए लिप्से, जैसे काट रहे है जिवसे, ठीकी ठीकी तेसे है तो चिली होट से खुले हुए लिप्से, तो कंद का रेमिक्स, दा के लाउंक इस पे काड़ के ठीकलेगा सरा खुले हुए लिप्से, खुले हुए लिप्से, खुले हुए लिप्से, तेरी माचो भाड़ी सुपार है बिर लिप्से, तो में आरी हुए लिप्से, तो में थीकले है कुझे पर पताओं कैसे खिल सिदा हुआ कैसे हाँ लेट राइट बुड़ा जब से दिलाये तुझे से तुने भी होखा सबसे प्रफोज किया ऐसे नहीं करना था फिर भी इश्क तर लिया तुझे से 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 और अबस हो गया हम तो इश्के मर्द है हैरे ऐसे तेरा कहना सूपर है तो दुकी जोड़ी सूपर है छोड़ी तेरा इश्क सपर है तेरा तेरा भीरा दॉ度 है चोकऴ चोकर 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 जब है चपने जब आपर जब आपर जब युदक तब्सक्राइब क्या पुदकर ऊप्टर युदक पार दमाजी कहां गाइब हो गया तुदकू क्या हो रहा है यह सास्त्रा वो लग भाईया को मार रहे हैं कि मौत के पास पेरागी तुम्हारी जान है ना यहां तुम्हारी जान जा रही है जंदी से आजा वर्ना उसकी लाश भी नहीं मिलेगी क्या अप्लप्ण करूग ईया झालं तुम्हारी तुम्हारी नहीं मिलेगी जई रहे हैं कि जड़े से veinsी ड्सक्राइब यहारी क्या कि अ stay ग Kenya ग बदये टाऊ इम इन किक अम tipस्राइब गहार है जी चा है टो कि दिल की धड़कनों के साथ यही सोचता रहा कि मैं तुझे कैसे मारू आज मिला है तू सारे हिसाब चुकता करूगा कि तुझे मारने के लिए मुझे अपने दुश्मन से हाथ मिलाना पड़ा कि हेल्प के नाम पे हेल दिखाएगा तू हाँ यह सब मैंने आपको खुश रखने के लिए किया है भाई तू मरेगा तब मुझे खुशी मिलेगी अब यह मर चुका है इसे भूल जा तू यह क्या किया तूने दोखा हाँ हार्ट अटेक से भी टिंजन होता है यह यह तुम्हारा नहीं हमारा है इसके रहते तुझे मारना मुश्किल था इसलिए इसे तेरे ही हातों मैंने आज मरवा गिया अब तेरा काम हो चुका वेरागी अब इस सिठी का मैं हो वेरागी मैं हो वेरागी आई को मुझे मारने का अधिकार है क्योंकि मेरी जान भाई ने ही बचाई है भाई को मुझे मारने का पूरा राइट है कि मैं गुझे अचार है इस अप्किल को मुझे इस यह वी वी कि अज धुझे आए इस खुआ की अगाई इस अप्किल कुआ की एसा वेरागी इस जुआ की अब पाई हुआ इंसे सो हुआ हुआ अएफे टचल्याजन करें हां हुआ हे आप mencionेश सुप माज़ी टाद़ कि यहां पुर्मक बाद़ हब अजयद करें कि यहां हुआ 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 हँये अभन कि यह दो जो शो झाल ठाह क्या यह एक है सिक्सपक बाई तो कपका करके छोड़ चुके हैं तुम तो मुश्रेट होगा अगर मेरी मौत से ही आपको खुशी मिलती है तो मारती ही मुझे बाई एक बार फिर आपने मेरी जान बचाई नहीं प्लीज इसे मेरी हेल्प मत समझो तुम्हें अपना आदमी समझ कर मैंने बचाया है एक बार तुम्हें बचा कर मेरी जिंदगी प्लैटफॉर्म बन गई है अब मेरा पीछा करना छोड़ दो प्लीज यार प्लीज आपने एक बार फिर से मेरी जान बचाली है भाई तो आपकी जान बचाने के लिए मैं सोच ये क्या करूं तो यार तू समस्ता क्यों नहीं इस तरह क्या देख रहा है तो इतने दिनों ते कही सोच रहा था नहीं कि ये मेरे साथ क्या करेगा इसने तुम्हें पुलिस आफिसर बना दिया कवे का और तुम्हारा कोई लिंक ज़रूर है तेरी जिन्दगी को प्लैटफार्म नहीं यूनिफार्म दिया इसने है और यह सब इसने मेरे साथ मिलकर किया है मैं इसका चाचा हूं एक दिन तु उस कपाली गुंडे से डर कर भागा था ना वो तू के रन पूलिस ग्राउंड में जो कुछ भी तुने किया वह सब फिसकल टेस्ट था तुम जो उस दिन मुझे मारने आए थे एक्जाम के हॉल में वो तुम्हारा रिटेंट टेस्ट था आज सिर्फ तुम्हारी इंगेजमेंट ही नहीं हुई पूलिस इंटरव्यू भी हुआ डिपार्टमेंट के द्वारा कियेगे सारे टेस्ट में तुम फिट हो अभी तुम और मैं सेम डिपार्टमेंट पे हैं यह लो तुम्हारा ट्रेंणिंग ओडर तुमने यह सब क्यों किया उस भावानी को मारने आये थे तब आपने कौन सी ड्रेस पे नहीं थी जरा याद करो ना भाई अब अच्छे लग रहे थे मुझे आप पुलिस वाले हैं लेकिन यहां आने के बाद पता चला कि पुलिस खुद आपको ढूंड रही है आपने मेरी मदद की ना भाई इसलिए मैंने आपके साथ यह सब किया आपको मैंने पुलिस वाला बना दिया और आपकी जिंदेगी स तुम लोग को देख के बहुत खुशी हो रही है तुम लोगों के लिए चाय बनाओ क्या वन बाई फाइफ इस्ट्रॉंग ये लाइट जो कुछ भी है लाइट शक्ति हर इंसान के पास एक समान होती है पर उस शक्ति का उप्योग कैसे करना है